हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rejunex CD3 tablet की। Rejunex CD3 tablet एक मल्टी विटामिन्स और मल्टी मिनरल्स टैबलेट होती है, जिसका उपयोग डायबिटीज पेशेंट में न्यूरोपैथी पेन को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा किसी तरह से पेशेंट की नर्व डैमेज हो गई है, नसों के दर्द को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग होता है। पैरों में झंझनाहट है, ये टैबलेट जो भी डैमेज न्यूरॉन होते हैं उनकी एक्टिविटी को बढ़ाता है। होमोसिस्टीन के जो लेवल है उसे कम करने का काम करती है। इसके अलावा इस दवाई का उपयोग डैमेज न्यूरॉन को एक्टिव करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा आर्थराइटिस की समस्या को ट्रीट करने के लिए दी जाती है। अगर पैनिक अटैक है, वेट लॉस करने के लिए भी इस टैबलेट को लिखा जाता है। इसके अलावा किसी पेशेंट में अगर हाई कोलेस्ट्रॉल है तो उसे ट्रीट करने के लिए भी इस टैबलेट को दिया जाता है। ये टैबलेट विटामिन डी थ्री और कैल्शियम की कमी के कारण हड्डियों से संबंधित जितने भी डिसऑर्डर हैं उन्हें ट्रीट करने का काम करती है। विटामिन सी की कमी के कारण अगर एनीमिया हुआ है किसी पेशेंट को तो इस तरह एनीमिया के इलाज के लिए भी इस टैबलेट को लिखा जाता है। टैबलेट के अगर कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें अल्फा लिपोइक एसिड होता है 200 मिलीग्राम, बेनफोटियामिन होता है 150 मिलीग्राम, कैल्शियम कार्बोनेट होता है 500 मिलीग्राम, क्रोमियम पिकोलिनेट होता है 200 मिलीग्राम, फोलिक एसिड होता है 1.5 mg, इनोसिटोल 100 mg होता है, मिथाइल कोबालमिन होता है इसमें 1500 माइक्रोग्राम, पायरिडॉक्सिन 3 मिलीग्राम होता है और विटामिन डी थ्री 1000 इंटरनेशनल यूनिट मिलाया जाता है। अगर कॉन्ट्रा इंडिकेशन की बात करें, इस टैबलेट को किस किस बीमारी में कौन से पेशेंट को नहीं लेना है, टैबलेट के किसी कंपोनेंट से आपको हाइपर सेंसिटिविटी है, जैसे विटामिन से, मिनरल से, कुछ न्यू, न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट हैं, कैल्शियम प्रिपरेशंस हैं, इनसे अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी है तो इस टैबलेट को ना लें। साइड इफेक्ट की बात की जाए तो कुछ खास साइड इफेक्ट इसके नहीं हैं। किसी किसी पेशेंट में कुछ साइड इफेक्ट आते हैं, जैसे नोजिया होना, कम भूख लगना, कॉन्स्टिपेशन होना, डायरिया का हो जाना और स्टमक पेन होना। एडवर्स साइड इफेक्ट इस टैबलेट में आते हैं, जैसे बहुत अधिक नींद आना और स्लीपनेस का, स्लीप का जो पैटर्न है वो इम्बैलेंस हो जाना। इस टैबलेट को किस तरह से लेना है तो फ्रेंड्स इस टैबलेट को रात में डेली एक टैबलेट को लिया जाता है। इसके अलावा आपके डॉक्टर ने जितने समय के लिए प्रिस्क्राइब किया है, जैसे लेने के लिए कहा है, उसी तरह से आपको लेना है।
कोई भी डोज मिस ना करते हुए आपको फिक्स एक टाइम पर डेली आपको टैबलेट लेनी चाहिए। ये टैबलेट डेली एक टैबलेट खाना खाने के बाद लेना है। कुछ प्रिकॉशंस की अगर बात करें तो अगर लीवर किडनी से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, प्रेगनेंसी है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, अल्कोहलिज्म है, ड्राइविंग करते हैं, तो ये सभी बातें अपने अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। वीडियो आपने अंत तक देखा इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।